आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ एंडोड न्योक्लियेश में एंडोड का मतलब है internal यानिकी अंदर की तरफ और न्यूकलियेश वर्ड का क्या मतलब है न्यूकलियेश में लाश्ट में लगा हुआ है A.S.C. यानि की यहां पे एंजाइम की बात हो रही है और कौन से एंजाइम की बात हो रही है वो enzyme जो की DNA and RNA के उपर act करेगा और कहां पर act करेगा अंदर की तरफ externally यानि की extremities पर ये enzyme work नहीं करेगा DNA और RNA क्या होते हैं? Nucleic Acid, इसलिए इस enzyme का नाम है Nuclease Endonuclease Restriction word का यहां पर मतलब है It act on specific, specific मतलब एक खास जगा Specific site Restriction का मतलब यह जो है एक खास जगा पर act करेगा और उस जगा को हम क्या कहेंगे? उसको हम कहेंगे recognition sequence यानि की इसके नाम से ही हमें इसके बारे में पता लग जया यानि की एक ऐसा enzyme है जो की DNA और RNA पर work करेगा कहां अंदर की तरफ और ऐसा नहीं की randomly work करता है एक खास जगा है जहां पर यह act होगा अब इसकी naming की बात करते हैं कि किस तरीके से ऐसे enzymes को नाम दिया जाएगा? एक example से समझेंगे एक endonuclease है restriction endonuclease eco-r1 तो इसका नाम ऐसा क्यों पढ़ा? because जो first word है वो describe करता है genus को तो जिस organism से हमने यह enzyme निकाला है उसका genus second word पे हम लिखेंगे species यानि कि जो first word था वो genus को बताएगा और जो second word है जो कि दो alphabet से मिलके बनेगा वो बताएगा species को और जो third letter है वो बताएगा strain को यानि कि यह यहाँ पे our strain से extract किया है और last में जो number होगा वो बताएगा order of discovery के बारे में यानि कि यह कब discover हुआ और्गेनिजम में यहाँ पे यह one है यानि कि यह enzyme सबसे पहले discover हुआ तो genus और species एक्जामपल के तोर पे यहाँ पे eco क्या suggest कर रहा है तो eco suggest करेगा ishrichia coli तो basically यह genus है और यह species है तो इस organism से E. coli से हमने इस enzyme को extract किया इसलिए इसका ऐसा नाम पढ़ा तो यह basically एक bacteria है first word genus, second word आपका species और फिर strain के बारे में और last में हमें क्या पता लगता है order of discovery के बारे में classics to 12 से लेके need IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 million से जादा students का भर हो सा आज जी डाउनलोड करे doubt net आप यह whatsapp कीजिए अपने doubts 8444 चार्स उपर